Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल halwai jese khasta और tasty samose की recipe, perfect tips and tricks के साथ। परफेक्ट samosa बनाना सीखने के लिए आप मेरे इस video में एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं रेसिपी बनाने की तरफ। समोसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है सबसे पहले 200 ग्राम मैदा, जिसे कि मैंने मैदे की छलनी से अच्छे से छान लिया है। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे या आधा चम्मच अजवाइन, इसे अच्छे से हाथों पे क्रश करते हुए डालेंगे, इससे कि इसका फ्लेवर, इसका गंध बहुत ही अच्छी आएगी। उसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक। अब हम इन सबको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे ये ऑयल। ये लगभग तीन छोटी चम्मच के करीब ऑयल है, ये हमने मोयन के लिए डाला है। यही वो एक सीक्रेट टिप है, इसकी वजह से हमारे समोसे बहुत ही खस्ता बनेंगे। हमें तेल यहाँ पे परफेक्ट मेजरमेंट के साथ डालना है। अगर हमारा तेल कम या ज़्यादा होता है तो हमारे समोसे खस्ता और परफेक्ट नहीं बनेंगे। अब हम इस तेल को बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे मैदे के साथ। ये जितने अच्छे से मिक्स होगा और जितना परफेक्ट मेजरमेंट रहेगा हमारा तेल का, हमारे समोसे उतने ही खस्ता बनेंगे। देखिए हमें इस तरह से दोनों हाथों से अच्छे से मसल मसल कर इसको मिक्स करना है और हम इसकी एक बार मुट्ठी बांध कर देखेंगे। ये देखिए हमारा मैदा जो है वो अच्छे से बन रहा है। इसका मतलब ये है कि हमने जो ऑयल डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक टाइट डो रेडी करेंगे। टाइट आटा गूंथना है हमें, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा सा करके हमें इसमें पानी डालते जाना है और मैदे को अच्छे से गूंथते जाना है। आप मेरी इन छोटी-छोटी टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इन टिप्स को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, वरना आपके समोसे अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए मैंने एक टाइट डो लगाकर रेडी कर लिया है। अब हम इसके ऊपर एक प्लेट ढककर इसे साइड में रख देंगे। उसके बाद हम Stuffing की तैयारी करेंगे। Stuffing बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार medium size के उबले हुए आलू लिए हैं। इनको मैंने इस तरह से हाथ से मैश कर दिया है। और इसके अलावा मैंने यहाँ पर कुछ फ्रेश मटर के दाने लिए हैं। आप यहाँ फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। खड़े मसालों मैंने यहाँ पर लिया है आधा चम्मच sabut dhaniya, आधा चम्मच jeera और saunf जिसको मैंने दरदरा कूट लिया है, आधा चम्मच ग्रेट की हुई adrakh और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। सूखे मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच सूखा धनिया पाउडर और एक तिहाई चम्मच काली मिर्च पाउडर।
यहाँ पर मैंने एक पेन रख दिया है गर्म होने के लिए। अब इसके अंदर हम डालेंगे ये ऑयल। ये लगभग तीन छोटी चम्मच के करीब ऑयल है। हमें इस टाइम पर ऑयल ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालना है, वरना हमारी Stuffing जो है वो परफेक्ट नहीं बनेगी। पहले हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे ये sabut dhaniya, क्रश किया हुआ jeera, saunf, adrakh और हरी मिर्च। उसके बाद हम इस पर ऐड करेंगे ये मटर। हम यहाँ पर फ्रेश मटर ले रहे हैं, इसलिए हमें इसका ढक्कन लगाकर इसे एक से दो मिनट तक पकाना पड़ेगा। अगर आप फ्रोज़न मटर लेते हैं तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन हटाकर चेक करेंगे कि हमारे मटर अच्छे से सॉफ्ट हुए या नहीं। हमारे मटर थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये बॉइल्ड मैश किए हुए आलू। अब एक बार हम आलू और मटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे ये सारे सूखे मसाले। अब हम इन सारे सूखे मसालों को भी आलू और मटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। अब हम एक बार और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम लो करके इसका ढक्कन लगाकर लगभग पाँच मिनट के लिए इसे पकाएंगे ताकि हमारे मसाले जो है वो आलू के साथ अच्छे से पक जाएं। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हमारी Stuffing बनकर बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं हमारी Stuffing कितनी अच्छी बनकर रेडी हुई है। अब हम जल्दी से इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने Stuffing को एक बोल में निकाल लिया है। मैंने यहाँ पर एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लिया है। ये देखिए आप देख सकते हैं अब हमारा डो जो है वो अच्छे से सेट हो चुका है। जब तक हम हमारी Stuffing बना रहे थे। अब हम एक से दो बार इसे अच्छे से गूंथ लेंगे। ये देखिए मैंने इसको एक दो बार अच्छे से गूंथ लिया है। अब हम इसे बराबर तीन पार्ट में डिवाइड कर देंगे। 200 ग्राम मैदे से हमारे छः समोसे बनकर रेडी होंगे और इन तीन इक्वल पार्ट से हम छः समोसे बनाएंगे। एक पार्ट से दो समोसे बनेंगे। अब हमें इसका एक बिल्कुल गोल गोल पेड़ा बनाकर रेडी करना है। हमें पेड़ा बहुत ही अच्छा फिनिशिंग से बनाना है। इसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि हमारा samosa जो है वो कितना फिनिशिंग से बना है। ये देखिए मैंने एक बहुत ही अच्छा पेड़ा बनाकर रेडी कर लिया है। अब इस तरह से उसे प्रेस करेंगे चॉपिंग बोर्ड पर। प्रेस करने के बाद हम इसे पूरा मैदे में कवर कर लेंगे, सूखे मैदे में। मतलब आगे पीछे हमें अच्छे से सूखा मैदा लगाना है। उसके बाद इसको एक बेलन की हेल्प से बेलना है। हमें इसे गोलाई में बिल्कुल नहीं बेलना है, हमें इसे लंबाई में बेलना है, ओवल शेप में, और बिल्कुल एक जैसा बेलना है। ना ही ये कहीं से मोटा ना ही कहीं से पतला होना चाहिए।
हमें बिल्कुल एक जैसा, एक जैसी साइज़ का बेलना है ओवल शेप में। ये देखिए, मैंने ओवल शेप में एक रोटी बना ली है। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल एक जैसी बनाई है मैंने, ना ही कहीं से मोटी ना ही कहीं से पतली है। अब हमें इस रोटी को दो बराबर हिस्सों में काटना है, उसके लिए एक ट्रिक है। सबसे पहले आप रोटी को इस तरह से फोल्ड कर लें। उससे होगा ये कि यहाँ पर एक लाइन बन जाएगी सेंटर में। ये देखिए, फिर इस लाइन के ऊपर ही आपको चाकू से इस तरह से कट कर लेना है। इससे आपके समोसे की जो साइज़ है वो बिल्कुल इक्वल रहेगी, सारे समोसे एक ही साइज़ के बनेंगे। ये देखिए, हमने इसको दो बराबर हिस्सों में कट कर लिया है। अब हमें सबसे पहले इसके ऊपर लगाना है पानी। हमें अच्छे से इसकी सिर्फ ऊपर वाली लाइन पर पानी लगाना है, इस तरह से जैसे मैं लगा रही हूँ। हम पानी यहाँ इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि हमें इसको चिपकाना है, एक कोण बनाना है। ये देखिए, पहले एक हिस्से को लेंगे इस तरह से, फिर दूसरे हिस्से को फर्स्ट वाली लेयर के ऊपर इस तरह से अच्छे से चिपका देंगे। हमें अच्छे से प्रेस करते हुए इसको चिपकाना है, क्योंकि हम अगर ये अच्छे से नहीं चिपकेगा तो इससे हमारे समोसे की Stuffing बाहर निकलने के बहुत ज़्यादा चांस होंगे, इससे कि हमारा ऑयल सारा ख़राब हो जाएगा। ये देखिए, मैंने इस कोण को अच्छे से चिपका लिया है बाहर से। अब हम अंदर से भी अच्छे से इसको चिपका लेंगे ताकि हमें Stuffing भरने में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। अब हम इसके अंदर भरेंगे Stuffing. अच्छे से प्रेस करते हुए आप इसके अंदर Stuffing भरें। हमें इसके अंदर Stuffing बहुत ज़्यादा नहीं भरनी है, वरना हमें समोसे का मुंह बंद करने में प्रॉब्लम आ जाएगी, अच्छे से पैक नहीं हो पाएगा हमारा samosa, जिससे कि हमारा samosa खुलने के चांस है। ये देखिए, मैंने इसके अंदर Stuffing भर ली है। अब हम इसे हल्का सा अंदर की साइड प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा इसको खाली रखा है क्योंकि हमें इसका मुंह बंद करना है। अब हम इसके ऊपर भी पानी अप्लाई करेंगे ताकि हम इसका मुंह जो है वो अच्छे से बंद कर पाए। अच्छे से हमें चारों तरफ पानी लगा लेना है। उसके बाद हमें बैक साइड, समोसे के पीछे की साइड जो बड़ा वाला हिस्सा है वहाँ पर एक प्लेट डालनी है। एक बारी फोल्ड करना है। उसके बाद आगे वाले मुंह को पीछे वाले मुंह से इस तरह से जोड़ देना है, चिपका देना है बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल पतला कर लेना है ताकि हमारी Stuffing निकलने के चांस बिल्कुल ना रहें। अब हम हाथ की हेल्प से इस तरह से अच्छे से इसे सेट कर लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारा samosa कितना अच्छा बनकर रेडी हुआ है। लग रहा है ना बिल्कुल halwai जैसा। अब मैं आपको एक और samosa बनाकर बताऊंगी। वही हमें सबसे पहले इसके ऊपर पानी अप्लाई करना है, इसकी ऊपर वाली कोर पर। उसके बाद हमें एक कोण के शेप में दो बार इसे फोल्ड कर लेना है। एक पॉइंट को दूसरे पॉइंट से मिला लेना है और अच्छे से प्रेस करना है इसको। हमें अच्छे से पैक करना है समोसों को ताकि हमारी Stuffing बाहर ना निकले। ये देखिए, मैंने अच्छे से चिपका लिया है इसे। अब हम इसके अंदर भरेंगे Stuffing. देखिए, मैंने Stuffing को भी अच्छे से भर लिया है। अब हम इसे थोड़ा सा अंदर की तरफ प्रेस करेंगे। ये देखिए, मैंने इसको अंदर की तरफ प्रेस कर लिया है। अब हमें वापस पहले की तरह यहाँ पर ऊपर की साइड अच्छे से पानी लगा लेना है। उसके बाद बैक साइड हमें एक प्लेट डालनी है, जिससे कि हमारा समोसे की साइज़ जो है, शेप जो है वो बिल्कुल परफेक्ट बने। इसीलिए हम पीछे की साइड एक प्लेट डाल रहे हैं। अब हमें दोनों पॉइंट्स को, दोनों मुंह को अच्छे से चिपका लेना है एक दूसरे से और अच्छे से प्रेस कर देना है, बिल्कुल पतला कर देना है इसका मुंह। ये देखिए, अब हम हाथ से इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। ये देखिए, अब लग रही है ना बिल्कुल परफेक्ट साइज और शेप। आगे पीछे दोनों तरफ दिखा देती हूँ मैं आपको। अब हम सारे समोसे इसी तरह से बनाकर जल्दी से रेडी कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे समोसे बनाकर रेडी कर लिए हैं। कितने अच्छे लग रहे हैं हमारे समोसे अभी से ही। अब हम जल्दी से चलते हैं इनको फ्राई करने की तरफ। हमारे छः समोसे बनकर रेडी हुए हैं और एक समोसे की Stuffing जो है वो बच गई है। इसे आप किसी भी काम में ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें ऑयल थोड़ा ज़्यादा रखना है गर्म होने के लिए, क्योंकि हमें समोसों को डीप फ्राई करना है। हमें ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। ये बहुत ही ख़ास टिप है परफेक्ट समोसे बनाने की। ऑयल कभी भी हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना होता है समोसे के लिए, बिल्कुल एवरेज गर्म करना होता है। ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल ठंडे तेल के अंदर आपके समोसों को डाल दें, उससे भी आपके समोसे अच्छे नहीं बनेंगे। और उबलता हुआ ऑयल भी नहीं होना चाहिए, ना ही बिल्कुल ठंडा ना ही बहुत ज़्यादा गर्म, बिल्कुल मीडियम गर्म होना चाहिए। ये देखिए, हमारा ऑयल मीडियम गर्म है। उसके अंदर अब हम समोसे डाल देंगे। इससे होगा ये कि आपके समोसे बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। अगर आप बिल्कुल ठंडे तेल में या फिर बहुत ज़्यादा गर्म तेल के अंदर समोसों को डालेंगे तो उसके ऊपर बहुत सारे बबल्स ही बबल्स दिखाई देंगे, जो कि बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। परफेक्ट samosa बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट ट्रिक है, बेस्ट ट्रिक है। आप इसे ज़रूर फॉलो करें, इससे कि आपके समोसे बहुत ही सुंदर दिखेंगे, बहुत ही अच्छे दिखाई देंगे और प्लस ये अंदर से और बाहर से बहुत अच्छे से सिक भी जाएंगे। हमारे सारे समोसे एक ही बारी में आ गए हैं। हमने छः समोसे बनाए थे, छः ही समोसे इस कढ़ाई के अंदर आ गए हैं और आप देख पा रहे होंगे कि हमारे सारे समोसे अच्छे से ऑयल के अंदर डूबे हुए हैं। ये देखिए, हमें इन सबको डीप फ्राई करना है, इसलिए आपको ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा ही लेनी है इस टाइम। हमें समोसों को स्टार्टिंग से एंड तक मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। ये देखिए, हमारे समोसों का कलर वाओ कितना शानदार आया है। ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। हमने स्टार्टिंग से एंड तक इसका फ्लेम एक जैसा ही रखा था, ना ही कम किया ना ही ज़्यादा। अब हम इसे जल्दी से एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये बिल्कुल परफेक्ट बने हैं। इसका कलर देखकर ही आपको पता चल रहा होगा कि ये कितने क्रंची, कितने परफेक्ट हैं।
मैंने एक प्लेट के ऊपर एक पेपर बिछा लिया है प्लेन, उसके ऊपर मैं समोसों को निकाल रही हूँ। इससे कि हमारा सारा एक्स्ट्रा ऑयल पेपर पर ही रह जाएगा। वैसे भी हमारे समोसे परफेक्ट बने हैं, इसलिए इससे बहुत ज़्यादा ऑयल बाहर नहीं निकलेगा। ये देखिए, मैंने सारे समोसों को एक प्लेट में निकाल लिया है। आप इन गर्मा गर्म समोसों को टोमेटो केचप या ग्रीन चटनी या दही के साथ सर्व कर सकते हैं। ये सभी तरीके से बहुत ही अच्छे लगेंगे। आप देख सकते हैं हमारे समोसे कितने शानदार, कितने परफेक्ट बने हैं। प्लीज़ आप मेरे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.